IET NCERT द्वारप्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी अध्याय ग्यारह भुट्टे प्रिष्ठ संख्या सरसठ मिलकर पढ़िए नीना के नाना बाजार गए नाना खूब सारे भुट्टे लाए नाना ने नीना के लिए भुट्टे भुणे नीना ने जी भर कर भुट्टे खाए इस प्रिष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए है पहले चित्र में एक आदमी के दोनों हाथों में थैले है और थैलों में भुट्टे भरे हुए है दूसरे चित्र में एक आदमी चूलहे पर भुट्टे भून रहा है उसके पीछे एक लड़की खुश होती हुई दिखाई गई है इस चित्र में एक बच्ची बैठ कर भुट्टा खा रही है जबकि उसके पास में एक प्लेट में नीमबू और नमक रखा हुआ है इस चित्र में दो चड़िया भी दिखाई गई है प्रिष्ठ संख्या अनसठ नीना की नानी ने भुट्टे उबाले नाना और नानी ने जी भर कर भुट्टे खाए नीना ने फिर क्या किया आगे की कहानी बनाईए और अपनी भाशा में सुनाईए शिक्षन संकेत बच्चों के साथ कहानी पर चर्चा करें जैसे नानी जी ने भुट्टे क्यों उबाले होंगे नाना जी के थैलों में कितने भुट्टे होंगे भुट्टे भुनते समय नीना क्या देख रही होगी अगर कहानी में नीना का भाई और बहन भी होते तो क्या होता आदे बच्चों से कहें कि वे कहानी में भुट्टे की जगह मटर रखकर अपनी कहानी बनाए और कक्षामी सुनाए इस प्रिष्ट पर दो चित्र दिये गए हैं पहले चित्र में एक चूले पर हांडी रखी हुई है एक महिला उसमें कुछ पका रही है एक छोटी बच्ची उसके पीछे खड़ी है दूसरे चित्र में नाना जी और नानी जी भुट्टे खा रहे हैं प्रिष्ट संख्या उनहत्तर इन प्रश्णों के उत्तर लिखिए एक इस कहानी में कौन कौन है रिक्त स्थान दो नीना के नाना बाजार से क्या लाए रिक्त स्थान तीन, तालिका में दी गई बातों के विशह में बताईए और कुछ वस्तूओं के नाम लिखने का प्रियास कीजिए आप किन-किन वस्तूओं को भून कर खाते हैं? आप किन-किन वस्तूओं को उबाल कर खाते हैं? कौन-कौन सी वस्तुएं तल कर खाई जाती हैं। यहां दिये गए शब्दों में उ या उ की मातरा लगाकर शब्द लिखिये। गेह, भाल, कलफी, दध, आल, भट्टा अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वानी पुस्तक सारंगी। वाचन्स्वर असर नवाज उस्मानी और सुम्बुल शकील, तक्नीकी निर्देशन बटिलैंग लिंग्डो, ध्वन्यंकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुपता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती C.I.E.T.N.C.E.R.T. नई दिल भारत.